हेलो बच्चों, मैं हूं आपके हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज मैं आप लोगों के समक्ष कवि बिहारी के एक दोहे को लेकर पुनः उपस्थित हूँ। कवि बिहारी हिंदी साहित्य के रीतिकाल के एक प्रसिद्ध कवि हैं और जिनका प्रमुख ग्रंथ है सतसई। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है कि सतसई में लगभग 700 दोहों का संग्रह है। सतसई के दोहे जो हैं भक्ति, नीति, श्रृंगार, अध्यात्म, ज्ञान, सूक्ति सबका एक सम्मिश्रित रूप है। कवि बिहारी के दोहे की विशेषता है कि इनके दोहे अपार भावराशि को अपने में समेटे हुए हैं। यानी एक छोटे से दो पंक्ति के दोहे में इतनी भावराशि भरी होने के कारण इनके दोहे को गागर में सागर कहा गया है। गागर में सागर, गागर आप लोग सभी जानते हैं जो एक छोटा सा बर्तन या पात्र है और उसमें समझिए आपने सागर को समा दिया। तो छोटे में ही बहुत सी बातों को कहना, बहुत से भाव को अभिव्यक्त करना, यह कवि बिहारी की विशेषता रही है। इसके साथ ही साथ कवि बिहारी के दोहे के संबंध में यह प्रसिद्ध है कि सतसैया के दोहरे ज्यों नाविक के तीर, देखन में छोटन लगे घाव करे गंभीर। यानी बिहारी के दोहे का प्रभाव पाठक के मन मस्तिष्क, उनके हृदय पर इतना पड़ता है कि पाठक अभिभूत हो उठता है। चलिए आज ऐसे ही एक दोहे की मैं व्याख्या प्रस्तुत कर रही हूँ। पहले मैं पढ़कर सुनाती हूँ। भृकुटि मटकनी पीत पट, चटक लटकती चाल, चलचखी चितवन चोरी चितु, लियो बिहारी लाल। अब चलिए कठिन शब्दों के अर्थ को देख लें। कठिन शब्दों के अर्थ देखिए, भृकुटि मटकनी, भृकुटि का अर्थ होता है भौं और मटकनी माने नचाना। हम लोग कहते हैं ना, भौं को मटका रहा है, मटका रहा है मतलब नचा रहा है, यानी यहाँ पर भावों की भंगिमा की ओर इशारा किया गया है। पीतपट यानी पीला वस्त्र, आप सभी जानते हैं श्री कृष्ण जो है विष्णु के अवतार माने जाते हैं और विष्णु को पीताम्बर कहा जाता है उनके वस्त्रों के कारण, क्योंकि विष्णु भगवान पीला रंग का वस्त्र धारण करते हैं। तो श्री कृष्ण के शरीर में भी क्या कैसे रंग का वस्त्र? पीले रंग का है। तो पीत पट का अर्थ हो गया पीला वस्त्र, पीले रंग का वस्त्र। देखिए चटक, चटक माने होता है चमकीला तेज। कोई भी वस्तु को हम लोग कहते हैं ना, किसी रंग को लेकर कहते हैं, इसका रंग जो है बहुत चटकदार है, यानी बहुत तेज है। तो यहाँ पर भी चटक का अर्थ क्या हुआ? चमकीला, तेज। और चाल यानी गति।
चलचखी चितवन, देखिए चलचखी माने चमकता हुआ नज़र या दृष्टि, यानी किसी के दृष्टि में जो चमक होती है, हम लोग कहते हैं ना किसी के आंखों में चमक है, तो ये जो चमक शब्द का प्रयोग किया गया है श्री कृष्ण के दृष्टि की ओर कहा गया है, तो ये चितवन मतलब दृष्टि, यानी चमकती हुई दृष्टि या नज़र, या हम इसे कह सकते हैं प्रेम पूर्वक देखने का ढंग। यानी श्री कृष्ण भगवान के बारे में यह दोहा है, तो श्री कृष्ण भगवान जैसे किसी को देखते हैं तो उनकी दृष्टि कैसी होती है, प्रेमपूर्ण दृष्टि होती है। यहाँ पर इसी की ओर इशारा किया गया है। चोरी चितु लियो, देखिए चोरी का मतलब है चुराना, चितु मतलब हृदय, लियो मतलब लेना, तो अर्थ क्या हो गया, हृदय को चुरा लिया। यहाँ पर क्या है, बिहारी लाल है। बिहारी लाल का प्रयोग किसके लिए है, श्री कृष्ण के लिए है। अब चलिए मैं दोहे का अर्थ समझाती हूँ। तो सबसे पहले प्रसंग समझते हैं कि यहाँ पर कवि बिहारी ने श्री कृष्ण के भाव भंगिमा, उनके अद्भुत सौंदर्य, उनकी चाल का वर्णन प्रस्तुत किया है, जो अत्यंत मनमोहक है। उनकी दृष्टि अत्यंत मनमोहक है, मन को लुभाने वाली है। भृकुटि मटकनी, कवि बिहारी लाल जी श्री कृष्ण के भाव भंगिमा का वर्णन करते हुए कहते हैं कि श्री कृष्ण की भौवें जो है वो कैसी है, मटकती है, यानी वे भौों को नचाते हैं, यानी जैसे जैसे भाव उनके हृदय में जन्म लेता है उनके भौवें का जो मटकना ठीक उसी तरह से होता है, यानी भाव के अनुरूप उनकी भौवें नाचती है। पीतपट, उनके शरीर पर पीले रंग का वस्त्र है। चटक लटकती चाल, और श्री कृष्ण भगवान की चाल कैसी है, बहुत ही तेज है, चटकदार है, असरदार है, ये कह सकते हैं। जिसको कहते हैं चमकीला तो नहीं कहेंगे, तेज कहेंगे, प्रभावपूर्ण कहेंगे। तो श्री कृष्ण की चाल कैसी है, बहुत ही तेज है, प्रभावपूर्ण है, यानी उसके भाव भंगिमा को देखकर उनके वस्त्र और उनकी चाल जो है किसी के हृदय पर अपना छाप छोड़ जाती है। चलचकी चितवन, चलचकी चितवन का अर्थ मैंने क्या बताया था कि उनका जो देखने का जो तरीका है, नज़र है या दृष्टि है, चमकता हुआ नज़र या प्रेम पूर्वक देखने का जो ढंग है वह ऐसा है, ऐसा लुभावना है कि वो क्या करता है, चोरी चितुलिए।
वह क्या करता है? किसी के भी हृदय को चुरा लेता है। ये सारा वर्णन किसके लिए है? बिहारी लाल, यानी श्री कृष्ण के लिए है कि श्री कृष्ण भगवान की जो नज़र है, प्रेम पूर्वक देखने का जो तरीका है, ढंग है, वह किसी के भी हृदय को चुरा लेता है। कवि बिहारी का यह कहना है कि श्री कृष्ण भगवान की जो भौवें हैं वो नाचती है, मटकती है, भाव के अनुरूप उन्होंने पीले रंग का वस्त्र धारण किया है। इसके साथ ही साथ उनकी जो चाल है वो कैसी है? बहुत ही चटक है, यानी तेज है, लटकती चाल। हम लोग कहते हैं ना किसी के चाल को चटक मटक कहते हैं ना, यानी कोई व्यक्ति चल रहा है तो उस चाल को हम लोग कहते हैं कि लचीले चाल है या उसका चाल जो है बहुत मटक कर चल रही है, ऐसे बात कहते हैं ना। यहाँ पर इसी अर्थ में समझिए उनकी चाल जो है काफ़ी तेज है, प्रभावपूर्ण है। और चलछकी चितवन यानी उनके जो देखने की जो दृष्टि है, उनका जो नज़र है, यानी प्रेम पूर्वक देखने का जो ढंग है, वह क्या करता है? किसी के भी हृदय को चुरा लेता है। तो यहाँ पर श्री कृष्ण के भावभंगिमा, उनके चाल और उनकी दृष्टि का कवि बिहारी ने बड़ा ही अनुपम वर्णन किया है, अद्भुत वर्णन किया है। तो उम्मीद करती हूँ कि अर्थ आपको समझ में आ गया होगा। जब आप परीक्षा में किसी दोहे का व्याख्या करते हैं तो सबसे पहले प्रसंग लिखेंगे, उसके बाद पंक्ति के अर्थ को समझाएंगे और तत्पश्चात विशेष भी लिखेंगे। तो विशेष मैं आप लोगों को अब समझाती हूँ। जब विशेष, पहला, कवि बिहारी ने श्री कृष्ण के अपूर्व सौंदर्य और प्रेमपूर्ण दृष्टि का सुंदर वर्णन किया है। दूसरा, श्री कृष्ण जो है वो क्या है? श्रीहरि यानी विष्णु के अवतार हैं। श्री विष्णु पीला वस्त्र धारण करते हैं, इसलिए यहाँ पर दिखाया गया है कि श्री कृष्ण ने भी पीला वस्त्र धारण किया है। तीसरा, यह एक दोहा छंद है जिसके चार चरण हैं। इसके प्रथम और तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्रा तथा द्वितीय और चतुर्थ चरण में ग्यारह ग्यारह मात्रा होती है। अगला देखिए, वर्णों की आवृत्ति से यहाँ अनुप्रास अलंकार की छटा दर्शनीय है। जैसे पीतपट, पीतपट में प वर्ण की आवृत्ति तथा चलचखी चितवन में चोरी चितु में च वर्ण की आवृत्ति है। पांचवा, बिहारी लाल श्री कृष्ण को कहा गया है। और अंतिम देखिए, प्रस्तुत दोहे की काव्य भाषा माधुर्य गुण से संपन्न ब्रजभाषा है। अपार भाव राशि से भरे होने के कारण बिहारी के दोहे को गागर में सागर कहा जाता है। तो यह है विशेष। जब आप परीक्षा में किसी भी दोहे की व्याख्या करेंगे तो विशेष जरूर लिखें। विशेष जब आप लिखेंगे तो आपको अधिक से अधिक अंक प्राप्त होंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि इस दोहे का अर्थ मैंने जिस तरह से आप लोगों को समझाया है वह आपको भलीभांति समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर भी ज़रूर करें और जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय-समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। आपसे फिर एक नए वीडियो में मुलाकात होगी।
शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद।